हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम ANOPHELES MOSQUITO के बारे में पढ़ेंगे। ये सेकंड यूनिट चल रही है vector and pest, जिसमें हमने मॉस्किटोज़ एंड their control वाला टॉपिक हम पढ़ रहे हैं। इससे पहली वाली वीडियो में मैंने CULEX MOSQUITO के बारे में क्लियर कर दिया था और वेक्टर्स क्या होते हैं ये बताया था। इस वीडियो में हम ANOPHELES MOSQUITO के बारे में पढ़ेंगे। सिस्टमैटिक पोजीशन देखेंगे। फाइलम ऑर्थोपोडा, जितने भी इंसेक्ट होते हैं जिनके पास जॉइंटेड लेग्स होते हैं वो ऑर्थोपोडा में आते हैं। Class Insecta, order Diptera, genus Anopheles. ये सिस्टमैटिक पोजीशन CULEX MOSQUITO के सिमिलर है बिकॉज दोनों ही मॉस्किटो हैं, लेकिन उनका जीनस अलग अलग है। एक का क्यूलेक्स है और एक का एनोफिलीज है, इतना डिफरेंस है। अब देखेंगे हैबिट एंड हैबिटेट। एनोफिलीज जो है मॉस्किटो वो first described and named by J W Manning in 1880, ठीक है। और इसकी 460 स्पीशीज़ जो है वो रिकॉग्नाइज्ड करी गई हैं एनोफिलीज जीनस की, लेकिन 100 ही स्पीशीज़ ऐसी हैं जो कि ह्यूमन मलेरिया को कॉज कर सकती हैं और 30 से 40 स्पीशीज़ इसकी ऐसी हैं जो कि पैरासाइट हैं प्लाज्मोडियम जीनस का, जो कि मलेरिया फैलाती हैं ह्यूमन बीइंग में, ठीक है। आगे देखते हैं। The larva in wide range of habitat, but most species refer clean and unpolluted water. ठीक है, जनरली जो इसकी स्पीशीज़ होती है वो अनपोल्यूटेड वाटर में बढ़िया ग्रो करती हैं। लार्वा जो है ANOPHELES MOSQUITO का वो जनरली फ्रेश वाटर में, शीज़ वाटर में। लार्वा जो है ANOPHELES MOSQUITO का वो जनरली फ्रेश वाटर में, सी वाटर में, मार्शेस स्वैम्प में या फिर राइस फील्ड में, कहीं पे डिचेस में, गड्ढों में और स्मॉल टेम्पररी जो रेन फॉल बन जाते हैं, पानी इकट्ठा हो जाता है, वहाँ पर ये पाए जाते हैं। इनका स्ट्रक्चर देखेंगे, जैसे कि सारे ही मॉस्किटो का होता है। एडल्ट ANOPHELES MOSQUITO की भी थिन बॉडी होती है, सिलेंडर बॉडी होती है और इनकी बॉडी हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन में डिवाइडेड होती है। एब्डोमेन जो है वो फूड डाइजेशन के लिए और एग डेवलपमेंट के लिए मेन रोल प्ले करता है। एडल्ट बॉडी जो है वो डार्क ब्राउन से लेके ब्लैक इन कलर तक की डिफर करती है कलर में, और इसका जो थोरैक्स है वो स्पेशलाइज्ड होता है लोकोमोशन के लिए। लोकोमोशन स्पेशली उसका थोरैक्स से होता है। आगे देखेंगे लाइफ साइकिल। जनरली जो सारे मॉस्किटोज़ होते हैं उनकी लाइफ साइकिल 4 स्टेजेस में कंप्लीट होती है। पहले वो एग होते हैं, फिर वो लार्वा में कन्वर्ट होते हैं, फिर वो प्यूपा में कन्वर्ट होते हैं और फाइनली वो एडल्ट बन जाते हैं, यानी इमैगो नाम दिया गया उसको। फर्स्ट 3 स्टेजेस जो होती हैं यानी एग, लार्वा और प्यूपा, ये एक्वेटिक मीडियम में होती है, इन्हें पानी की ज़रूरत होती है और 5 से 14 दिन में ये कंप्लीट हो जाती हैं। लेकिन स्पीशीज़ और टेम्परेचर इस टाइम को डिफ़र कर सकते हैं। अलग-अलग जगहों में टेम्परेचर अलग-अलग होता है या फिर अलग-अलग स्पीशीज़ का ये टाइम पीरियड अलग हो जाता है। पहली स्टेज देखेंगे CULEX MOSQUITO में ये था, उसकी भी ऐसी ही फोर्स अब पहली स्टेज देखेंगे एग। एडल्ट फीमेल जो है ANOPHELES MOSQUITO की वो 50 से 200 एग्स ले करती है। वो काफ़ी स्मॉल होते हैं और ये सिंगली ले करती है। मीन्स CULEX MOSQUITO में ये था कि वो जो है वो स्टैंडिंग इरेक्ट वर्ड वहाँ पे यूज़ हुआ था और वो सीरियल वाइज में एग ले करती थी। यहाँ पर ये एग सिंगली ले करती है और डायरेक्टली वाटर पे ले कर देती है। इनके पास एक यूनिक फीचर होता है ANOPHELES MOSQUITO के एग के पास कि इनके पास फ्लोट्स प्रेजेंट होते हैं आइदर साइड, यानी दोनों ही साइड, जिससे कि वो श्रिंक नहीं करें वाटर में। और ये जो है ड्राइंग से ज़्यादा रेजिस्टेंट नहीं होते हैं और ड्राइंग को जब ये रेजिस्टेंट नहीं होते हैं इसीलिए 2 या 3 दिन में ये हैच कर जाते हैं। ठीक है, हैच करने के बाद ये लार्वा का फॉर्मेशन करते हैं। लेकिन कुछ कोल्डर क्लाइमेट्स में ये 2 से 3 दिन बढ़कर 2 से 3 हफ्ते भी लग सकते हैं। मैंने आपसे कहा था ना कि टेम्परेचर जहाँ जहाँ वैरी करेगा तो ये टाइम पीरियड भी वैरी करेगा। अब हम लार्वा देखते हैं। मॉस्किटो जब लार्वल स्टेज में आता है तो धीरे धीरे उसका हेड का डेवलपमेंट होने लगता है, उसके माउथ पार्ट्स डेवलप होने लगते हैं जिससे वो फीडिंग करता है, खाना खाता है। उसका लार्ज थोरैक्स डेवलप होता है, उसके एब्डोमेन में 9 सेगमेंट डेवलप होने लगते हैं, लेकिन उसके लेग्स नहीं डेवलप होते हैं क्योंकि सारी चीज़ें लार्वा में नहीं डेवलप होंगी ना। अभी आगे प्यूपल स्टेज आएगी, उसमें कुछ डेवलपमेंट होगा, फिर फाइनली एडल्ट बनता है। तो यहाँ पर लेग्स का डेवलपमेंट नहीं होगा। और मॉस्किटोज़ जो हैं बाकी मॉस्किटो से ANOPHELES MOSQUITO में ये डिफरेंस है कि इनके पास रेस्पिरेटरी सिफॉन नहीं होता है और ये बॉडी, इनकी जो बॉडी है वो सरफेस से पैरेलल होती है। CULEX MOSQUITO में मैंने क्या बताया था, उनकी बॉडी 45 डिग्री सरफेस से हेल्ड होती है। तो दोनों में ये डिफरेंसेस आप लिख देंगे। लार्वा जो है इनका ये एल्गी में, बैक्टीरिया पे और बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म पे फीड करता है। ये जो इनका लार्वा है ये स्पेराकल्स के थ्रू ब्रीथ करता है जो कि 8 एब्डोमिनल सेगमेंट पे प्रेजेंट होते हैं। 13 से 14 डेज़ के बाद जो लार्वा है वो प्यूपल स्टेज में आ जाता है, यानी प्यूपा बन जाता है। प्यूपा को हम ट्रम्बलर कहते हैं, ठीक है, वो कॉमा शेप्ड होता है। इसके पास जो हेड होता है और थोरैक्स होता है ये फ्यूज्ड होते हैं और इन्हें हम सिफेलोथोरैक्स का नाम देते हैं। सिफेलोथोरैक्स में रेस्पिरेटरी ट्रम्पेट्स प्रेजेंट होते हैं जिससे भी वो रेस्पिरेशन का काम करते हैं। कुछ दिनों बाद ये जो प्यूपा है इसकी जो डॉर्सल सरफेस है वो स्प्लिट होना स्टार्ट कर देती है, मतलब फटती है, तो वहाँ से जो है एडल्ट मॉस्किटो बाहर आता है। ठीक है, प्यूपा पूरा था, सख्त बना था, जब वो स्प्लिट करेगा डॉर्सली तब वहाँ से मॉस्किटो बाहर आएगा। प्यूपल स्टेज जनरली 2 या 3 दिन में हो जाती है। यहाँ पर भी टेम्परेचर का एक्सेप्शन है, कहीं-कहीं टेम्परेचर अलग-अलग होता है तो वहाँ पर ये टाइम पीरियड डिफर कर सकता है। एडल्ट देखेंगे अब, the duration from egg to adult varies from species to species. जैसे CULEX MOSQUITO में उसका टाइम पीरियड अलग था और एनोफिलीज में अलग है। इसी तरह डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज़ का अपना अपना टाइम होता है कि वो कब लार्वल स्टेज में आते हैं और कब प्यूपल स्टेज में आते हैं। तो इसी तरह जो मॉस्किटो होते हैं वो एग से एडल्ट में बदलते हैं, उनको जनरली 5 डेज़ लगते हैं, लेकिन कुछ ट्रॉपिकल रीजन्स होते हैं जहाँ पर ये 10 से 14 दिन में भी होता है। एडल्ट बॉडी जो होती है वो हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन में डिवाइडेड होती है।
और जैसे कि ये एडल्ट का फॉर्मेशन कर लेते हैं तो इनका हेड फुली डेवलप हो जाता है, इनके पास आईज़ आ जाती हैं और मैनी सेगमेंटेड एंटीनी आ जाते हैं। और जो इनका हेड होता है, इनके पास एक इलोंगेटेड प्रोबोसिस आ जाता है। प्रोबोसिस माउथ का पार्ट है जिससे वो फीडिंग करते हैं, ठीक है। ये देखिए फीडिंग के लिए यूज़ होता है। दो मैक्सिलरी पल्प होते हैं दोनों ही साइड, ठीक है, माउथ में। जो थोरैक्स है वो लोकोमोशन के लिए जनरली यूज़ होता है। इसके पास थ्री पेयर ऑफ लेग्स होते हैं और एक पेयर ऑफ विंग्स होते हैं जो कि थोरैक्स से अटैच होते हैं। एब्डोमेन मैंने पहले बताया था फूड डाइजेशन और एग डेवलपमेंट के लिए मेजर रोल प्ले करता है, ठीक है। ANOPHELES MOSQUITO जो है वो क्यों बाकी मॉस्किटो से थोड़ा अलग है, क्योंकि इसके पास पैल्प प्रेजेंट होते हैं जो बाकी मॉस्किटो के डिस्टिंग्विश आप कर सकते हैं। इसके पास लॉन्ग प्रोबोसिस होता है और इसकी बॉडी में वाइट स्केल्स प्रेजेंट होती हैं, इसकी विंग्स पे वाइट स्केल्स प्रेजेंट होती है, जिससे हम कैरेक्टराइज कर सकते हैं कि इन मॉस्किटोज़ में से ANOPHELES MOSQUITO के क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं। एडल्ट जो है वो रेस्टिंग पोजीशन से आइडेंटिफाई करा जा सकता है। अब जब वो एग है, जब वो लार्वा है, जब वो प्यूपा है, तो हम उसे कैरेक्टराइज शायद ना कर पाएँ। जब वो एडल्ट हो जाता है, एडल्ट की ये पहचान होती है कि वो ANOPHELES MOSQUITO है तो वो सरफेस से पैरेलल होगी उसकी बॉडी। क्यूलेक्स की 45 डिग्री पे हेल्ड होती है, ठीक है, इस तरह हम पहचान सकते हैं। Prevention and control of mosquito, अब कैसे इसे कंट्रोल कर सकते हैं हम मॉस्किटो के स्प्रेड को और जो ये डिजीज़ फैला रहे हैं। CULEX MOSQUITO में मैंने उसके बारे में सब कुछ बताया था, लेकिन उसका कंट्रोल और मेजर नहीं बताया था, बिकॉज CULEX MOSQUITO हो चाहे एनोफिलीज हो चाहे कोई भी मॉस्किटो हो, उसका प्रिवेंशन और कंट्रोल एक ही रहता है। तो आप इस वीडियो से इतना कंटेंट लिख के उसमें आप ऐड कर सकते हैं प्रिवेंशन एंड कंट्रोल का। एलिमिनेशन ऑफ ब्रीडिंग प्लेसेस, उन्हें कहीं भी ब्रीडिंग प्लेसेस का फर्स्ट पॉइंट है एलिमिनेशन ऑफ ब्रीडिंग प्लेसेस। इसमें क्या होता है, मॉस्किटो को एक्वेटिक मीडियम चाहिए होता है या फिर जो भी रिक्वायरमेंट होती है हमें ब्रीडिंग प्लेसेस को एलिमिनेट कर देना चाहिए, कहीं भी पानी इकट्ठा नहीं रहना चाहिए। Most of the fundamental control is elimination of breeding places, जैसे कि ड्रेनिंग, फिलिंग और पंपिंग होता है, वहाँ पे उस समय में डी वाटरिंग कर देना चाहिए, क्लीन कर देना चाहिए, कहीं भी पानी इकट्ठा नहीं रहना चाहिए जिससे कि वो एक्वेटिक मीडियम पाके अपना एग लेइंग वो कर पाएँ। दूसरा चीज़ है destruction of larva and pupa. अगर उन्होंने अपना एग लेकर भी दिया है मान लीजिए कहीं भी किसी सरफेस पे, तो फिर हमें उन्हें लार्वा और प्यूपा को डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए। कैसे? स्प्रेइंग करते हैं कैरोसिन ऑयल की, पेट्रोलियम की, पैराफिन ऑयल की, क्रूड ऑयल की, जिससे कि जो लार्वा है वो सफोकेशन की वजह से डाई हो जाते हैं। और कुछ हम इंसेक्ट्स का, फिशेस का यूज, फिर हम कुछ फिशेस का यूज़ करते हैं लार्विनीवोरस, जो कि ऐसी फिशेस होती हैं जो लार्वा को खा जाती हैं। तो जहाँ भी जिस जगह पे उन्होंने ले किया होगा वहाँ पे इन फिशेस को हम अगर डाल देंगे तो वो उन सब लार्वा को खा जाएंगी, इससे भी उन लार्वा का डिस्ट्रक्शन हो जाएगा, ठीक है, और प्यूपा का भी डिस्ट्रक्शन हो जाएगा। और क्या कर सकते हैं हम, लार्विसाइड का यूज़ कर सकते हैं, मतलब कुछ ऐसे केमिकल प्रोडक्ट्स आते हैं जैसे D D T, B H C, B H C.
लार्विसाइड डस्ट का भी यूज़ हम कर सकते हैं, जैसे D D T, B H C, इन केमिकल सब्सटेंसेस का यूज़ करके भी हम इनके लार्वा और प्यूपा और एग को हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं और आगे फर्दर एडल्ट मॉस्किटो बनने से रोक सकते हैं। ड्रैगन फ्लाई जो है वो नेचुरल एनिमी होते हैं मॉस्किटो के, ये भी जो है मॉस्किटो को जनरली ग्रो करने नहीं देते और उन्हें खा लेते हैं, उनके लार्वा को भी खा जाते हैं। डिस्ट्रक्शन ऑफ एडल्ट मॉस्किटो, जैसे एडल्ट हो गया तो हम क्या कर सकते हैं, फ्यूमिगेशन प्रोसेस के थ्रू हम ये चीज़ कर सकते हैं, स्प्रेइंग करा सकते हैं, जिससे कि मॉस्किटो के लार्वा भी किल हो जाते हैं और एडल्ट मॉस्किटो भी किल हो जाता है। फिर डिफेंस अगेंस्ट मॉस्किटो बाइट, हम ये चीज़ यूज़ कर सकते हैं, मॉस्किटो नेट का यूज़ कर सकते हैं, हम खुद का डिफेंस कर सकते हैं कि मॉस्किटो बाइट से हम अपने आप को सिक्योर कर सकें। ठीक है, तो ये था exposed of the body should be protected. ठीक है, कोई रिपेलेंट्स आप यूज़ कर सकते हैं जिससे कि हम प्रोटेक्ट हो सकें। और यहाँ पे कुछ वर्ड्स का यूज़ किया गया है दैट मिक्सचर ऑफ डाईमेथाइल, और फिर यहाँ पे कुछ मिक्सचर्स का यूज़ किया गया है जो कि बहुत अच्छे गुड रेपेलेंट्स होते हैं, जिन्हें यूज़ करके हम अपने आप को सिक्योर कर सकते हैं मॉस्किटो बाइट से। तो ये था कंटेंट पूरा ANOPHELES MOSQUITO के बारे में। I hope you like it.